Uh, Good evening, guys. Uh, I hope you all are fine and you all are doing good. Uh, First, I want to wish you very happy Diwali. और इस दिवाली आपके घरों में जो है वो खुशियाँ आए और अंधेरा जो है वो मिट जाए और उजाले आपकी लाइफ में आए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग सेफ़ दिवाली मना रहे हैं और आप सभी लोग अपने अपने घरों में अपने परिवार के साथ बेहद ही प्रसन्न हैं, खुश हैं। तो आज मैं काफ़ी दिनों के बाद लाइव आ रहा हूँ। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि मेरे यूट्यूब चैनल में जिस प्रकार से मैं ग्रोथ देख रहा हूँ वो रियली में खुश कर देने वाली है और मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करता हूँ उस एक्सपोनेंशियली ग्रोथ के लिए। तो दोस्तों, आज आप सभी के बीच में इस दिवाली के अवसर पर मैं कुछ चंद लिखी लाइनें आपके सामने पेश करूँगा। ये जो है छोटे-छोटे शायरी के वो छंद हैं जो मैं आप सभी लोगों के सामने जो है प्रस्तुत करूँगा। उम्मीद करूँगा कि आपको ये अच्छा लगे। अगर अच्छी लगे तो आप तारीफ़ कर सकते हैं और अगर अच्छी नहीं लगे तो भी आप उसमें कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि मैं किस प्रकार से अपने आप को इम्प्रूव कर सकता हूँ। तो दोस्तों, पहला जो शायर है वो मैं आपको सुनाता हूँ कि सोचता हूँ कि उसको गुरूर किस बात का है, सोचता हूँ कि उसको गुरूर किस बात का है, सोचता हूँ कि उसको गुरूर किस बात का है, हुस्न का है या तजुर्बे इल्म का है। सोचता हूँ कि उसको गुरूर किस बात का है, हुस्न का है या तजुर्बे इल्म का है। उसकी निगाहों में डूबे हो लाखों सवाल जैसे, उसकी निगाहों में डूबे हो लाखों सवाल जैसे, न जाने किसे ढूंढती है, किसे चाहती है। सोचता हूँ कि उसको गुरूर किस बात का है, हुस्न का है या तजुर्बे इल्म का है, उसकी निगाहों में डूबे हो लाखों सवाल जैसे, न जाने किसे ढूंढती है, किसे चाहती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये जो है चंद लाइनें जो मैंने आपको सुनाई है वो आपको पसंद आई होगी। तो जो अगली लाइनें हैं वो मैं जो आपको सुना रहा हूँ वो लाइनें मैंने केरल में त्रिवेंद्रम में समुद्र के किनारे बैठ के लिखी थी और ये लाइनें मैंने जो है डेडिकेट करी थी उन लहरों को जो मेरे सामने उस वक्त तो है वो सनसेट के सामने जिस प्रकार से मैं बैठा था और अकेले में जो है समुद्र की लहरें आकर और हल्का हल्का पाँव को छू कर वापस चली जाती थी और वो जो सीन था, इवनिंग का सीन, वो बेहद खूबसूरत था। तो ये दो लाइनें जो है मैंने डेडिकेट की थी उस सीन पर और वो जो फीलिंग थी जो मैंने उस वक्त महसूस की थी ये उस पर थी। तो दोस्तों अर्ज़ करता हूँ कि वो मेरी खूबसूरती को ताकते रहे किनारों में बैठकर, वो मेरी खूबसूरती को ताकते रहे किनारों में बैठकर, वो मेरी खूबसूरती को ताकते रहे किनारों में बैठकर, तू झांकता रहा मेरी गहराइयों को जैसे, वो मेरी खूबसूरती को ताकते रहे किनारों पर बैठकर, तू मेरी गहराइयों को झांकता रहा। ये हलचलें तुझमें भी है मुझमें भी है, ये हलचलें तुझमें भी है मुझमें भी है, ये लहरें पूछती हो जैसे, ये लहरें पूछती हो जैसे। वो मेरी खूबसूरती को ताकते रहे किनारों पर बैठकर, तू झांकता रहा मेरी गहराइयों को जैसे, ये हलचलें तुझमें भी है मुझमें भी है, ये लहरें पूछती हो जैसे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होंगी शायद, अगर आप इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये जो अगली मैं कुछ चंद लाइनें आपको सुना रहा हूँ, ये चंद लाइनें मैंने डेडिकेट करी मैंने मेरे कज़न के लिए, और जिनका जो है आकस्मिक निधन हो गया था मात्र 25 वर्ष की अवस्था में। तो उनकी डेथ ने जो जिस प्रकार से हम सभी को झकझोरा और जिस प्रकार से वो फीलिंग जो उसके बाद आई, तो उससे ये पता चलता है कि जीवन कितना अनप्रिडिक्टेबल है। अभी आपने देखा है कि नेक्स्ट मोमेंट आपको नहीं पता, नेक्स्ट मोमेंट आपको नहीं पता कि क्या होने वाला है। कभी किसी ने नहीं सोचा था कि दुनिया इस प्रकार से भी कभी परिवर्तित होगी। तो हम दोस्तों छोटी-छोटी चीज़ों में इतने ज़्यादा सीरियस हो जाते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर हम इतने ज़्यादा डूब जाते हैं कि हम जीवन के जो ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट है उसको भूल ही जाते हैं। तो ये जो चंद लाइनें मैंने डेडिकेट करी, थोड़ी सी गंभीर है ये लाइनें, और लेकिन अगर आप सुनना चाहते हैं तो हो सकता है आपको इसमें जो है एक पॉजिटिव संदेश मिले और आपको जो इसमें सीखने को कुछ मिले।
तो इसका मैंने टाइटल दिया है सफ़र ज़िंदगी, कि अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कुछ सवाल अधूरे रखती है, अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कुछ सवाल अधूरे रखती है, कुछ ख्वाब अधूरे रखती है। अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कुछ सवाल अधूरे रखती है, कुछ ख्वाब अधूरे रखती है। कभी अनजानों के अफसाने बना देती है, कभी अनजानों के अफसाने बना देती है, कभी किसी के इम्तिहान अधूरे रखती है। कभी अनजानों के अफसाने बना देती है, कभी किसी के इम्तिहान अधूरे रखती है। कभी डुबा देती है सूखे समंदर में, कभी डुबा देती है सूखे समंदर में, कभी मंजिलों की कतार अधूरी रखती है। अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कुछ ख्वाब अधूरे रखती है, कुछ सवाल अधूरे रखती है। कोई खुशनुमा माहौल में जिस जश्न जीता है, कोई खुशनुमा माहौल जश्न जीता है, किसी के मैयत के सवाल अधूरे रखती है। अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कोई खुशनुमा माहौल जश्न जीता है, किसी की मैयत के सवाल अधूरे रखती है। अजीब दास्तां है सफ़र ज़िंदगी, कुछ सवाल अधूरे रखती है, कुछ ख्वाब अधूरे रखती है। दोस्तों, तो ये जो है कुछ सीरियस जो है आ, कुछ मुझे लगता है कि आ, थोड़ी ज़्यादा हो गई है, तो अब मैं कुछ अलग आपको आ, सुनाने की कोशिश करूँगा कि जिससे जो है आपका थोड़ा आ, मन बहले। तो देखते हैं दोस्तों, एक कुछ बढ़िया। हम्म। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ काफ़ी ज़्यादा लोग ऑनलाइन नहीं हैं, चार पांच लोग ऑनलाइन हैं, तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों की दिवाली जो है वो काफ़ी अच्छी मन मन रही होगी। अब अपनी फैमिली के साथ है डेफिनेटली। अपने जो ये एक ऐसा त्यौहार है, दिवाली की सबसे खूबसूरत बात ये है कि ये त्यौहार जो है वो हमेशा उजाले और जो है पॉजिटिविटी लेकर आता है, और ये काफ़ी पॉजिटिव बात है इसकी, इस त्यौहार की। और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर दिवाली मना रहे होंगे। और अगर जो है आ, दोस्तों हाँ तो ये ये कविता जो है बहुत खूबसूरत कविता है। एक जो है इसको मैंने ब्लॉग में भी वो परिचित किया है। अगर जो है अब आपको ये पसंद आए तो डेफिनेटली आप इसको समझ सकते हैं कि ये जो है एक युवा व्यक्ति की एक कविता है जो एक छोटी सी जगह से आगे बढ़ता है और ज़िंदगी की उस रेस में आगे बढ़ते बढ़ते वो ज़िंदगी को समझ, समझने की कोशिश करता है तो उसे एक एक कविता के रूप में पिरोने की कोशिश की है इस कविता में। तो एक होता है कि जब आप छोटे होते हो तो उस वक्त क्या होता है कि उस वक्त आप शायद दुनिया को बेहतर तरीके से नहीं समझ पाते हो। तो चीज़ें होती है, सीरीज़ ऑफ इवेंट होते हैं और छोटी-छोटी बातों की वजह से और फिर आपके फेलियर, सक्सेस और उन चीज़ों की वजह से, फैमिली की वजह से, लव और सारी एजुकेशन की वजह से, तो बहुत सारी चीज़ें जो आपकी लाइफ में होती है तो, तो आपको वो एक्सपीरियंस जो है वो जो सीखने को मिलता है वो एक्सपीरियंस वो बहुत यूनिक होता है। तो इसका मैंने टाइटल रखा है एक छोटा सा सपना। दोस्तों ये कविता जो है मेरे हृदय के बेहद करीब है और अगर आप इसको तसल्ली से सुनेंगे तो शायद मुझे लगता है कि आपके हृदय को ज़रूर छुएगी। तो मैं इस कविता को सभी उन युवा साथियों को डेडिकेट करता हूँ जिन्होंने ज़िंदगी की भागदौड़ में, ज़िंदगी की रेस में कभी ज़िंदगी को समझ समझते समझते जो है वो काफ़ी आगे निकल गए और ज़िंदगी काफ़ी पीछे छूट गई। तो दोस्तों ये उन सभी युवाओं को समर्पित जो इस ज़िंदगी की रेस में, इस ज़िंदगी की भागदौड़ में इतने आगे भाग रहे हैं कि शायद ज़िंदगी पीछे छूट रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये पसंद आए। तो इसका टाइटल है छोटा सा सपना। तो <clears throat> दोस्तों मैं शुरू करता हूँ। वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज, वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज और तुम्हारा पायलट बनने का सपना। वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज और तुम्हारा पायलट बनने का सपना, बड़े होकर फिजिक्स की उन थ्योरीज और कॉम्प्लिकेटेड उलझनों में कहीं खो सा गया और तुम आगे निकल गए। वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज और तुम्हारा पायलट बनने का सपना, बड़े होकर फिजिक्स की उन कॉम्प्लिकेटेड उलझनों में कहीं खो सा गया और तुम आगे निकल गए। होश आने पर जब सिस्टम समझ आया, होश आने पर जब सिस्टम समझ आया तो मन चंचल कोमल हृदय को बरगलाता गया कि जिंदगी की रफ्तार तो बस कलेक्ट्री के काले कोट में है। होश आने पर जब सिस्टम समझ आया तो मन चंचल कोमल हृदय को बरगलाता गया कि जिंदगी की रफ्तार तो बस कलेक्ट्री के काले कोट में चमकती है।
जहाँ वो सब है जिसकी आत्मा को तुम्हारे शरीर से ज़्यादा तलाश है। तो दोस्तों, ये सभी हिंदी माध्यम के छात्रों के साथ स्पेशली ऐसा होता है कि जैसे ही बारहवीं आगे करते हैं तो उनको सबसे ज़्यादा जो है उनका सबका मोस्ट ऑफ 90 टू 95 परसेंट लोगों का एक ही ड्रीम रहता है कि यो यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, आईएएस बनना चाहते हैं। तो डेफिनेटली ये लाइनें जो है उन्हीं सब युवाओं को समर्पित है जो शायद सिस्टम को भी बेहतर तरीके से नहीं समझ पाते हैं। समय बीतता गया, उम्र बढ़ती गई, समय बीतता गया, उम्र बढ़ती गई, हाथ में बंदूक की जगह थर्मामीटर, हाथ में बंदूक की जगह थर्मामीटर, मार्क्सवाद की जगह गांधीवाद, पेंटिंग्स की जगह संगीत, साहित्य की जगह इंजीनियरिंग ऐसे थमा दी गई और बताया गया कि E equals to M C square का असल जिंदगी में कोई सरोकार ही नहीं, E equals to M C square का असल जिंदगी में कोई सरोकार ही नहीं। फिर उम्र के साथ साथ समझ भी बढ़ती गई, फिर उम्र के साथ साथ समझ भी बढ़ती गई कि जिंदा रहने के लिए वो पायलट, वो काले कोट या पेंटिंग्स ज्यादा जरूरी नहीं, क्योंकि तुम्हारी शिक्षा तुम्हारी जरूरतों के हिसाब से नहीं, तुम्हारे सपने तुम्हारे वरीयताएं नहीं, क्योंकि तुम्हारे कंधों की चौड़ाई अब तुम्हारे पिता के बराबर है, क्योंकि तुम्हारे कंधों की चौड़ाई अब तुम्हारे पिता के बराबर है। समय बीतता गया और उम्र बढ़ती गई, किताबों की जगह अब जिंदगी सिखाती गई। समय बीतता गया और उम्र बढ़ती गई, किताबों की जगह अब जिंदगी सिखाती गई। कितनी अजीब सी बात है ना, कितनी अजीब सी बात है ना कि हाथ में बीस हजार की घड़ी उतना अच्छा समय नहीं बता पाती जितना वो बीस रुपए की घड़ी स्कूल की घंटी का बताती। गहराई से सोचिएगा दोस्तों, कितनी अजीब सी बात है ना कि हाथ की बीस हजार की घड़ी उतना अच्छा समय नहीं बता पाती जितना वो बीस रुपए वाली घड़ी स्कूल की घंटी का समय बताती थी। कितनी तृष्णा थी बड़े होने की, कितनी तृष्णा थी बड़े होने की, आज पता चला कि छोटा होना ही सबसे बेहतर था। कितनी तृष्णा थी बड़े होने की, आज पता चला कि छोटा होना ही सबसे बेहतर था। वो शान शौकत की पॉलिश जितनी चमकदार बाहर से है उतनी, उतनी ही फीकी भीतर से है। अगर तुम बदल सको तो खुद को बदलना, अगर तुम बदल सको तो खुद को बदलना, क्योंकि तुम्हारे बाद भी कोई ना कोई तो आकाश में उड़ता हुआ जहाज देखता होगा। अगर तुम बदल सको तो खुद को बदलना, क्योंकि तुम्हारे बाद भी कोई ना कोई तो वो आकाश में उड़ता जहाज देखता होगा। फिजिक्स ना सही केमिस्ट्री पढ़ता होगा। वो कोई तो भगत सिंह होगा, वो कोई तो बारूद होगा, कोई तो फिर लौ होगी और कोई तो इनकलाब होगा। सपने देखना तो किताबें सिखा देगी और बाकी सब जिंदगी सिखा देगी। सपने देखना तो किताबें सिखा देगी और बाकी सब जिंदगी सिखा देगी।
वो आकाश में उड़ता जहाज़ और तुम्हारा पायलट बनने का सपना, वो आकाश में उड़ता जहाज़ और तुम्हारा पायलट बनने का सपना। बड़े होकर फिजिक्स की उन कॉम्प्लिकेटेड उलझनों में कहीं खो सा गया और तुम आगे निकल गए। वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज़ और तुम्हारा पायलट बनने का सपना, वो आकाश में उड़ता हुआ जहाज़ और तुम्हारा पायलट बनने का सपना। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये जो कविता है वो आपको पसंद आई होगी। ये मेरे दिल के बेहद करीब है ये कविता और ये जो है दो साल पहले लिखी थी मैंने एक बार, तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। और ये काफ़ी रिलेट करती है हम सभी की ज़िंदगी में कि हम सभी लोग जो है वो समझ नहीं पाते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि शायद इस वक्त हम उसकी वैल्यू नहीं करते हैं, लेकिन आने वाले वक्त में जिस टाइम पीरियड में वो वो, वो आ, होती है उस टाइम पीरियड में शायद उसकी वैल्यू नहीं है, लेकिन आने वाले टाइम पे आज से चार साल बाद, पाँच साल बाद शायद फिर लगता है कि हाँ, कि ये शायद एक अलग दौर था, ये शायद अलग ज़िंदगी थी। और अगर आपने उसको भरपूर जिया है तो डेफिनेटली आपको प्राउड फील होगा, और अदरवाइज़ आपको हमेशा एक कसक रहेगी ज़िंदगी में कि आ, शायद कुछ छूट सा गया है। तो इसलिए दोस्तों, दिवाली है, आप खुश रहिए और प्रसन्नचित रहिए, अपनी ज़िंदगी को भरपूर जिए। और आ, दोस्तों, ज़िंदगी ज़्यादा लंबी भले ना हो लेकिन अच्छी हो, और उस शॉर्ट टाइम ऑफ पीरियड में, क्योंकि लाइफ बहुत अनप्रिडिक्टेबल है, लेकिन हर पल को इस प्रकार से जियो कि आपने एक नई ज़िंदगी जी है। तो इसी के साथ दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को फिर से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। आप सभी लोग अपने परिवार के साथ सेफ तरीके से दिवाली मनाइए और कोविड नाइन्टीन का भी विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन काफ़ी लीथल है। जिन लोगों को हुआ है उन लोगों को इसकी ग्रेविटी पता है, जिन लोगों को नहीं हुआ है उन लोगों को शायद वो ग्रेविटी नहीं मालूम है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों, आप सभी लोग अपने परिवारों के साथ जो है सेफ तरीके से और जो है अच्छे तरीके से होली मनाएंगे। और इसी के साथ दोस्तों, मैं आपको शुभ रात्रि कहता हूँ, क्योंकि अभी गांव में जो है सात बजे तो डिनर हो जाता है, आठ बजे डिनर हो जाता है। तो इसलिए दोस्तों, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, good night, thank you very much.